Congress party आरोप लगा रही है कि लूट आपने मचने दी, सपने में आप खोए हुए थे, लेकिन बीजेपी का एक ही सपना है, पाँच साल सत्ता आए फिर जो भी करे, सीएम ना करे, हिसाब उन्हें देना नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी अंत में आएँगे, लगातार रैलियाँ करेंगे और आप लोग अपनी तरफ जनता को करने की कोशिश करेंगे। उनको सीएम मिलेगा, पीएम नहीं जो राज्य संभालेगा। फिर मोदी नाम केवलम क्यों स्टेट पॉलिटिक्स में?
देखिए, जो लोग ये कह रहे हैं, हमारे दोनों चीफ मिनिस्टर येदियुरप्पा जी और बासवराज बोम्मई जी, दोनों ने शानदार काम किया है। क्या येदियुरप्पा जी से अधिक लोकप्रिय कोई नेता है कर्नाटक में? Cutting across the party line में पूछना चाहता हूं। और उन्होंने इतने लंबे समय तक पार्टी के लिए काम करके इस स्थिति में पहुंचाया, क्योंकि वो अब अस्सी वर्ष के हो रहे हैं।
तो क्यों हटा दिया आपने? क्यों हटा दिया?
हमारे यहाँ एक व्यवस्था थी, उसके तहत उन्होंने किया, उसमें कोई कोई किंतु परंतु की बात नहीं, परंतु वो आज उसी ढंग से लगे हुए हैं। हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह हटे और फिर उन्होंने बयान दिया और फिर उसके बाद उनके ऊपर आरोप लगे और उसके बाद वो कुछ और चलने लगा, उन्होंने कह दिया ये इसके आदमी उसके आदमी, ऐसा नहीं।
और आपसे फिर हाथ मिला लिए।
हमारे यहाँ सब मिलकर एक समान रूप से काम कर रहे हैं। अब मैं दूसरी बात कहना चाहता हूं, हमारी सरकार ने जो क्या किया है, अगर आपने वहां देखा हो तो रैयत विद्यानिधि योजना जो मुंबई सरकार ने चलाई, किसान के बच्चे को आप पढ़ने की व्यवस्था तो करवा देते हैं, हायर एजुकेशन में जाने की व्यवस्था नहीं हो पाती। साढ़े दस लाख किसान और गरीब परिवार के लोग इससे प्रभावित हुए हैं, सात सौ पच्चीस करोड़ रुपए उन्होंने लगाए। हमने क्या किया है, अगर हम आपसे बात बताना चाहें तो सिर्फ याद दिलाना चाहता हूं, अटल जी की सरकार के समय में माइक्रोसॉफ्ट ने दुनिया का पहला अपना ऑफिस खोला था बेंगलुरु में। मोदी जी की सरकार आने के बाद ये जो सबसे हाई एंड फोन जो आईफोन माना जाता है वो 25 परसेंट आईफोन 14 बने हैं कर्नाटक में, और इससे 21 अरब रुपए से अधिक का हमें प्रॉफिट हुआ है इसमें बनाने में। और टुमकुर में हमारा हेलीकॉप्टर बनाने की फैक्ट्री, फाइटर हेलीकॉप्टर बनाने की फैक्ट्री। आप बताइए, जो फोन्स बनते हैं इनमें सेमीकंडक्टर चिप सबसे बड़ी समस्या है। अब भारत उसमें आत्मनिर्भर होना चाह रहा है तो सेमीकंडक्टर की फैक्ट्री सबसे पहले वहां बन रही है कर्नाटका में।
हम्म इसीलिए जय बजरंग बली बोल रहे हैं।
हमने बोल नहीं रहे हैं, अरे सुनिए तो, समस्या क्या है कि बोलने से ज्यादा महत्व होता लिखने का, तो ये लिख के दिए हैं, और लिखने से ज्यादा महत्व होता संकल्प करने का, तो संकल्प पत्र में लिख के दिए हैं।
ना, इतने काम आपने गिनाए तो जय बजरंग बली।
क्या करें, आरोप तो लगा रहे हैं चालीस पचासी जाने क्या क्या, मगर दिल में इतनी घृणा भरी हुई है। और मजे की बात देखिए, बजरंग दल में प्रतिबंध लगाने के लिए दिन कौन सा चुना? मंगलवार। मतलब इससे ज्यादा तो मैं ये नहीं कह सकता हूं कि इनके दिमाग में क्या भरा और भगवान क्या गलती कराते हैं इनसे।
और देखिए आपकी नजर कहाँ गई, बजरंग दल को किस दिन बैन किया? बैन थोड़ी किया सर, मैनिफेस्टो जारी किया है।
हाँ, बहुत अच्छा आपने बात कही। जानते हैं क्या कहा है? पीएफआई और बजरंग दल पे बैन करेंगे। देखिए कितनी मजेदार बात करते हैं। पीएफआई ऑलरेडी बैंड है, मतलब जो हो चुका वो आप क्या करेंगे? बजरंग दल पे बैन करेंगे। राज्य सरकार किसी संगठन को प्रतिबंधित कर ही नहीं सकती है, केंद्र सरकार का अधिकार है। मतलब जो हो चुका वो कर देंगे, जो अधिकार में भी नहीं वो भी कर देंगे। इसीलिए प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि इनकी बात की कोई वारंटी नहीं है, गारंटी की तो बात ही क्या कही जाए।
राधिका जी, जी ट्रंप कार्ड, उनके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बोलना, वहाँ जाना सबसे बड़ा ट्रंप कार्ड है। और ये देखा गया है, कई लोग वहाँ कह रहे हैं कि जो स्विंग वोटर्स हैं वो आखिरी वक्त में स्वे होते हैं और वो असर पीएम का दिखता है। आपके पास क्या है?
सबसे पहले तो अंजना जी, आज बहुत दुखद खबर आई है, पाँच हमारे जवान शहीद हो गए हैं रजौरी जम्मू कश्मीर में, तो सबसे पहले तो उनको नमन। अब ये बात कर रहे हैं हम प्रधानमंत्री जी की, आपने गिनवा रही थी कितने कितने उनकी रैलियाँ होनी है। चालीस परसेंट कमीशन सरकारा के महामुखिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आज चालीस किलोमीटर का रोड शो किया। उस रोड शो के बाद उन्होंने लोगों से बात भी करी, अपना लच्छेदार भाषण दिया। उस लच्छेदार भाषण में जो मणिपुर हमारा जल रहा है उसके बारे में एक जिक्र नहीं था। हमारी बेटियाँ जो बैठी हुई हैं कई दिनों से, जिनको जबरन हटाया गया, जिनके साथ बदतमीजी करी गई, जिनके साथ बदतमीजी एक इतनी बुरी तरीके से मोदी शाह साहब की पुलिस ने करी, उनके बारे में तो नहीं बोले। और आप लोगों को इतनी मिर्ची लग रही है मोदी जी और इनके प्रवक्ताओं को, बजरंग दल बजरंग दल। अरे बजरंग पुनिया वहाँ पे खुद बैठे हैं, उनके तो नाम में ही बजरंग बली है, उन्हीं की बात सुन लेते, वहाँ नहीं सुनेंगे। चलिए, आपने गिनवाया, हमने ये किया, क्यों आप, आप बजरंग दल को बजरंग बली के बराबर ले आए?
ये कहाँ से कहाँ ले आए? अच्छा, बजरंग पुनिया के नाम में बजरंग किसके नाम से है?
और बजरंग, अब मैं आपके बीच में नहीं बोली थी, सुनिए, बजरंग दल बजरंग बली का प्रवक्ता हो गया, लेकिन जिसके नाम में ही बजरंग है उसकी आप बात नहीं सुनते, कहते हैं हमारी बेटियों को न्याय दे दीजिए।
अच्छा चलिए चलिए कोई बात
दूसरी बात, अब यहाँ पे बात हो रही है हमने इतना अच्छा काम किया, इतना अच्छा काम किया, हम ये फैक्ट्री लगाए, वो फैक्ट्री लगाए। एम्प्लॉयमेंट को लेके आज की सच्चाई बताती हूँ। आज के अखबार की खबर है कि बेंगलुरु में कॉग्निजेंट कंपनी है, उसने 3600 लोगों को बेरोज, रोज, बेरोजगार कर दिया, निकाल दिया। ये रोजगार की बात करते हैं। इतने बड़े बड़े वादे किए थे किसानों को लेकर, किसानों को एमएसपी मिलेगी, किसानों की आय दुगनी होगी। एक किसान मुझे दिखा दीजिए पूरे हिंदुस्तान में, बेंगलुरु तो छोड़िए, जिसकी आय इन्होंने दुगनी करके दी हो। उसके बाद मैं डिबेट पे आना छोड़ दूँगी, ऐसा नहीं हुआ। अब ये बात करते हैं कि हमने कर्नाटक में ये कर दिया, वो कर दिया। अगर कुछ किया होता तो प्रधानमंत्री जी को ये नहीं बोलना पड़ता कि बजरंग बली को याद करिए क्योंकि मेरा रिपोर्ट कार्ड जीरो है। और अंजना जी, सबसे महत्वपूर्ण आपको एक ऑडियो सुनाना चाहूँगी जो बहुत ही जरूरी है, सुना तो सभी ने होगा, आपने चैनल ने भी दिखाया होगा, सुनिएगा।
कर्नाटक पूरा दंगे से ग्रस्त हो जाएगा और कर्नाटक पूरा दंगे से ग्रस्त हो जाएगा।
ये कौन थे? हमारे देश के गृह मंत्री श्री अमित शाह साहब, जिनकी जिम्मेदारी है पूरे देश की सुरक्षा। कर्नाटक में ठीक एक हफ्ते पहले जाके कह रहे थे Congress को अगर वोट दोगे धमका के, तुमने अगर Congress को वोट दिया कर्नाटक पूरा के पूरा दंगों से ग्रस्त हो जाएगा। और क्या हुआ? इन्हीं के शासन मणिपुर में आज आग लगी हुई है और सबके सब चुप है। क्या प्रधानमंत्री जी ने अपना रोड शो कैंसिल किया? चालीस परसेंट कमीशन सरकार के महामुखिया ने चालीस किलोमीटर का रोड शो कैंसिल किया क्योंकि मणिपुर जल रहा है। मणिपुर भी हमारे ही देश का हिस्सा है। नॉर्थ ईस्ट में हुआ तो क्या हुआ, पर है तो आप ही की सरकार, दंगे तो वहाँ पे हो रहे हैं, वोट तो आपको मिला है, क्या वहाँ कोई जिम्मेदारी नहीं बनती देश के प्रधानमंत्री की?
जवाब दीजिए सुधांशु जी, जवाब दीजिए।
नहीं। देखिए, इन्होंने जो बात कही 40% कमीशन की, जहाँ से इन्होंने बात शुरू की, मैं साफ कहना चाहता हूँ कि रिश्वत लेना अपराध है, रिश्वत देना भी अपराध है, रिश्वत के लिए कमिटमेंट करना भी अपराध है और रिश्वत को छुपाना भी अपराध है। जिसने 40% कमीशन की बात कही उसने शिकायत क्यों नहीं दर्ज करवाई?
और ये बात जो प्रधानमंत्री जी ने कही, ये तो वो सरकार है जिसने कहा था पचासी परसेंट कमीशन और किसी कॉन्ट्रैक्टर का बयान नहीं था।
जवाब देते थे।
ये भारत के इतिहास में आज तक सबसे बड़ा जनादेश पाने वाले प्रधानमंत्री का बयान था कि एक रुपया दिल्ली से चलता है तो पंद्रह पैसे पहुंचता, और आप लोग जाके चेक करिएगा, फ्लोर ऑफ द हाउस पे दिया गया बयान था। एक कॉन्ट्रैक्टर का बयान जिसने उसमें लिख के उसने कभी शिकायत तक नहीं की, और फ्लोर ऑफ द हाउस पे हाईएस्ट अथॉरिटी में बैठे हुए व्यक्ति का बयान। और उसमें जानते हैं क्या मजेदार बात है इस पे, बल्कि अटल जी ने भी जब सवाल पूछा था तो उन्होंने जानते बाद में क्या बोला था, आ, कोट किया था राजीव जी को। राजीव जी ने कहा था हंसते हुए, हाँ, एक हाथ से दूसरे हाथ जाने में रुपया घिस जाता है। तो आप समझिए हाथ से दूसरे हाथ में घिसते घिसते पचासी परसेंट हाथ में चला जाता था। वो लोग आकर इस प्रकार का प्रश्न पूछने की बात करते हैं। और जो अमित शाह जी की बात कही तो हम याद दिलाना चाहते हैं, सिद्धारमैया जी की सरकार ने सत्रह सौ लोगों से पीएफआई के लोगों पर से मुकदमे वापस लिए थे। और जब आपकी सरकार आ जाएगी तो क्या उन्हें नहीं लगेगा सैया भाई कोतवाल अब डर का है का? हम पूछना चाहते हैं, इन्हीं के नेता थे अखंड श्रीनिवास मूर्ति, दलित थे, उनके घर पे पीएफआई ने हमला किया, इन्होंने कोई बचाव किया ही नहीं, छोड़ दिया उनको। ये तो इनके जमाने की बात है। और जिस जमाने में सीधे किसी के घर के ऊपर हमला हुआ, ये बताइए, मंगलुरु में ब्लास्ट हुआ, डीजीपी ने कहा यह आतंकवाद की घटना, तो डीके शिवकुमार कहते हैं अरे डीजीपी ने कैसे तय कर लिया कि इसमें आतंकवाद है? आप सोचिए अगर इस ढंग के लोग आएंगे सत्ता में तो क्या होगा। और मैं कहूंगा अमित शाह जी ने तो थोड़ा हल्का बोला है, आपके जमाने में तो उत्तर से दक्षिण तक मैं दर्जनों बार बोल चुका हूं, देश का एक शहर एक प्रांत बताइए जहां धमाके ना होते हो। यह बताइए जिस जमाने में कहीं लिखा रहता था रेलवे स्टेशन से लेके और पब्लिक के पार्क तक किसको छूना नहीं, इसमें धमाका हो जाएगा, उस दौर में से हम निकाल के लाए हैं। तो हम कह सकते हैं कि मोदी जी के नेतृत्व में हम लाए हैं तूफान से कश्ती निकाल के।
मणिपुर में क्या हो रहा है?
मणिपुर की जो स्थिति है, वहां की परिस्थिति के अनुसार जो स्थानीय कारण है, वहां की सरकार पूरी सतर्कता, संवेदनशीलता और सजगता के साथ काम कर रही है।
वहां पे स्थानीय कारण है, हाँ, तभी जल रहा है।